Today we are going to discuss about the moon. आज की क्लास में हम जानेंगे चांद के बारे में, मून के बारे में जानेंगे। तो मून क्या है और मून कैसे बना हुआ है से लेकर के मून के बारे में साइंटिफिक स्टडी को क्या बोला जाता है, ये सारे चीजों को हम आज की क्लास में जानेंगे। तो हमारा मून जो है उसको क्या है, उसके बारे में जो साइंटिफिक स्टडी की जाती है, साइंटिफिक वैज्ञानिक अध्ययन जो किया जाता है, उसको बोला जाता है सेलेनोग्राफी। हिंदी में भी सेलेनोग्राफी ही बोलते हैं। तो ये आपका सेलेनोग्राफी क्या होती है, scientific study of the moon. Moon का वैज्ञानिक अध्ययन सेलेनोग्राफी कहलाता है। तो इसमें सेलेनोग्राफी में हम क्या पढ़ते हैं, मून के रिलीफ के बारे में पढ़ते हैं और मून के जियोलॉजी के बारे में। रिलीफ क्या होता है, रिलीफ ये होती है कि जैसे हमारा सतह जो है, पृथ्वी का सतह कैसे होती है, ऊंचा नीचा है, ऐसे जैसे क्या है माउंटेन है, फिर क्या है गड्ढे हैं, तो इस टाइप का हमारा जो चांद है, चांद का भी सतह कैसा है, ऊंचा नीचा नीचा है, तो उसको बोला जाता है रिलीफ। और जियोलॉजी जो में हम क्या पढ़ते हैं, जियोलॉजी में हम उनके रोक के बारे में पढ़ते हैं, उनकी पत्थर के बारे में पढ़ते हैं, उनकी जो वो मून है, चांद है, वो कैसा मटेरियल से बना हुआ है, उनके पत्थरों के बारे में हम जानकारी लेंगे। तो क्या हम इसमें मून में एटमॉस्फेयर के बारे में भी जानकारी लेंगे क्या? तो सेलेनोग्राफी में हम मून के एटमॉस्फेयर के बारे में नहीं जानकारी लेते हैं, सिर्फ मून के रिलीफ और जियोलॉजी, that means उसकी सतह में जो आपके ऊंची और नीची जो सरफेस है उसके बारे में जानेंगे और उनकी पत्थरों के उनकी जो मटेरियल जिससे वो बना हुआ है चांद, उसकी सरफेस के मटेरियल्स और रॉक के बारे में जानेंगे। तो ये आपका सेलेनोग्राफी हो गया। कोल्ड फॉसिल प्लेनेट, हम चांद को क्या बोलते हैं, फॉसिल प्लेनेट भी बोला जाता है। ये एफ बी टेलर ने उनको बोला था। कौन से बेसिस से बोला था कि जो है मून जो है, उन्होंने बताया कि मून जो है, चांद जो है पृथ्वी से निकला हुआ है, पृथ्वी से निकला हुआ है, जिस कारण से क्या हुआ कि जैसे पहले के टाइम में F B, F D, F B Taylor ने बताया कि सबसे पहले क्या था, अर्थ भी क्या था आपका सुपरनोवा से जब बना हुआ था उस समय बहुत गर्म था। गर्म होने के कारण वो क्या होता है, धीरे धीरे ठंडा होने लगता है। ठंडा होते समय क्या हुआ, उसका सरफेस जो है, आउटर सरफेस जल्दी से ठंडा हुआ और as compare to inner surface, अंदर की भाग से क्या हो रहा है, बाहर का भाग जल्दी ठंडा होता है, जिस कारण से क्या होता है, बाहर का भाग का समन्वय अंदर के भाग के साथ नहीं बैठ पाता है, जिस कारण से बाहरी सतह जो होती है वो निकल आता है। That means outer surface of the earth crust comes out from the earth. क्या होता है, बाहर का जो सरफेस का रहता है वो वहां से निकल जाती है, जिस कारण से क्या है, बाहर का पृथ्वी का बाहरी सतह वहां से निकल जाएगी, तो वहां पे एक गड्ढा सा बन जाता है। उस गड्ढे को क्या बोला जाता है, अभी वही गड्ढा को उन्होंने एफ बी टेलर ने बताया कि वही बाद में जाकर के क्या बना, हमारा प्रशांत महासागर बना। जब बारिश की बूंदें वहां पे भरने लगी तो आपका बारिश के जो पानी आया वो आपका भरा तो आपका वो प्रशांत महासागर बना। ऐसा क्या बोला एफ बी टेलर ने बताया कि उन्होंने एफ बी टेलर बताया कि जो चांद है उसका ओरिजिन कहाँ से हुआ, पृथ्वी में। क्या एक्चुअल में ऐसा हुआ है क्या, पृथ्वी से ही आपका चांद बना है क्या? तो ये ऐसा नहीं है। हमने इसके बारे में सुपरनोवा इवेंट में देखा था कि क्या होता है, सुपरनोवा का जब एक तारा होता है और इस तारे का जब सुपरनोवा होता है, जब वो ब्लास्ट होता है, उस सिचुएशन में क्या है, उस सिचुएशन में सारा का सारा सन, उसके बाद में आपका जो सन बन रहा है और जब पूरा का पूरा सोलर सिस्टम बन रहा होता है, सोलर सिस्टम में सारे के सारे ग्रह बनते हैं। उसी दूरे, उसी ड्यूरेशन में क्या होता है कि कुछ मटेरियल जो होता है वो कंडेंस होकर के, ठंडा होकर के क्या होगा, वो आपका स-, सब, आ, बोल सकते हैं उसको कि हमारा सैटेलाइट भी बनते हैं। और ये सैटेलाइट क्या है, जैसे कि पृथ्वी के सामने, पृथ्वी का बहुत सारा मटेरियल था, गैसियस मटेरियल, वो ठंडा होकर के क्या बन गए, पृथ्वी बन गए। और उसी के पास में कुछ आपके दूसरे और भी मटेरियल थे, वो क्या हुआ, इसके पृथ्वी के भाग नहीं बन पाए, वो क्या हो गया, अलग से जमा हो गए, अलग से ठंडा होकर के एक पार्टिकल, एक आपका अलग ही बॉडी बनाया। उस बॉडी को क्या बोले, सेलेस्टियल बॉडी बनाया, वो आपका क्या हो गया, चांद बना। तो इस टाइप से सुपरनोवा से एक्चुअल में सुपरनोवा इन्वेंट, बिग बैंग थ्योरी में हमने पढ़ा था बिग बैंग से कैसे ये सोलर सिस्टम बना है, उसमें देखा हुआ था कि ये जो है चांद कैसे बना हुआ है, तो सुपरनोवा से पृथ्वी और चांद दोनों ही बना है, ना कि पृथ्वी से चांद बना है। क्योंकि हम भी क्या बोलते हैं कि जो हमारे चंदा मामा, हम क्या करते बोलते हैं कि चंदा मून को क्या बोलते हैं, चंदा मामा। तो चंदा मामा that means क्या है कि उनका ओरिजिन और पृथ्वी का ओरिजिन कहाँ से हुआ होगा, एक ही घटना से, एक ही उनका ओरिजिन जो पॉइंट होगा जहां से ये उत्पन्न हुए हैं, वो कोई एक घटना होगा। तो वो घटना क्या थी, सुपरनोवा। सुपरनोवा से ही क्या हुई है, इन दोनों की शुरुआत हुए, उत्पन्न हुआ है ये दोनों पृथ्वी और चांद। तो इस कारण से हमने देखा कि क्या है कि एफ बी टेलर जो बता रहे हैं कि ये फॉसिल प्लेनेट, इनकी ये जो थ्योरी थी ये तो फेल हो जाती है, बट हम क्या करते हैं कि इन्होंने जो बताया था उसको कंसीडर कर लेते हैं यहाँ। और क्या है, moon come out of the earth is Cretaceous period. ये कब हुआ था, इन्होंने बताया एफ बी टेलर ने कि ये जो मून है कब निकला हुआ था आपका पृथ्वी के सतह से, क्रिटेशियस पीरियड में। और इस अब देखते हैं कि इसके बारे में ये सारे जो है कि ये सारे जो इनकी थ्योरी थी वो तो फेल हो गई, और उसको फेल करने के जो साक्ष्य हैं वो साक्ष्य क्या, साक्ष्य क्या है, जैसे कि आपका क्या है कि अर्थ का जो मटेरियल है और मून का जो मटेरियल है जिससे ये पृथ्वी बना हुआ है और जिससे चांद बना हुआ है, दोनों क्या है, अलग अलग मटेरियल है। क्योंकि हमने जो बाद के जो साइंटिस्ट हैं वो क्या किए, उनकी स्टडी किए रॉक सरफेस की, तो उनको पता है ये एविडेंसेस हुई, ये रिवील हुआ, ये खुलासा हुआ कि क्या हो रहा है, पृथ्वी का जो सतह का जो मटेरियल है और चांद का मटेरियल अलग अलग है। तो ये सब होगा, तो ये सब आपका सपोर्ट नहीं कर रही है कि ये पृथ्वी से ही चांद निकला है, तो ये सब आपका ये साक्ष्य हो गए थे। तो देखते हैं कि मास जो है पृथ्वी का वो क्या है कि ये छोटा साइज में है, तो क्या है one by eighty one point three That of the earth. Earth के मास से कितना है? One by eighty one point three है। और डायामीटर कितना है? Three thousand four hundred seventy six kilometre. इसको माइल्स में ले तो कितना होता है? Two thousand one hundred sixty miles diameter है चांद का। और इसके बाद देखते हैं मेन डेंसिटी, जो इसकी मेन डेंसिटी है वो क्या है? Sixty one percent of the earth. देखें यहाँ पे क्या बता रहा है, sixty one percent of the earth हमारा क्या है? चांद का मेन डेंसिटी, घनत्व जो है चांद का वो क्या है? बहुत ही कम है एज कंपेयर टू, कंपेयर करें हम पृथ्वी की तुलना करें तो पृथ्वी से ये सिक्सटी, पृथ्वी का ये सिक्सटी वन परसेंट सिर्फ आपका घनत्व है। तो that means क्या है कि पृथ्वी का मटेरियल का घनत्व ज्यादा है एज कंपेयर टू किसके कंपेयर में? चांद के घनत्व मटेरियल के कंपेयर में। तो इस कारण से हम ये बोलते हैं कि क्या हो रहा है कि ये तो अलग अलग घनत्व वाले मटेरियल है। That means क्या है कि पृथ्वी और चांद जो है ये आपका पृथ्वी से ये चांद नहीं निकला हो सकता, ये भी आपका इस, इस बात को साथी है। तो और क्या चीजें हैं, इस सरफेस ग्रेविटी जो है, सरफेस का जो ग्रेविटी है वो कितना है, पृथ्वी बड़ा है तो दैट मीन्स इसका मास अधिक है तो ग्रेविटेशनल फोर्स अधिक होगा, और चांद छोटा है तो उसका ग्रेविटेशनल फोर्स कम होगा। Zero point one six five percent of the earth surface gravity चांद का कितना है, zero point one six five percent. Escape velocity क्या होती है, तो एस्केप वेलोसिटी वो वेग जिसके जिस स्पीड से फेंका जाए किसी चीज को तो वो वापस ना आए, तो उसको बोला जाता है स्पेस एस्केप वेलोसिटी। हमारा पृथ्वी का कितना होता है, eleven point two kilometre per second. इतने स्पीड से कोई भी चीज को हम स्पेस में फेंकते हैं अंतरिक्ष में तो वो चीजें वापस पृथ्वी पे नहीं रिटर्न आती है। तो ये तो हमारा एस्केप वेलोसिटी पृथ्वी का होता है eleven point two kilometre per second, और चांद का कितना है one point four eight miles per second. तो ये तो बहुत ही कम है। तो ये भी चीज है कि आपका क्या है कि इसकी साइज छोटा है तो इसके वेलो ग्रेविटेशनल फोर्स कम है तो इसके वेलोसिटी इसकी कम है। While the escape velocity of the earth is eleven point two kilometre per second due to high gravitational force. High gravitational force है पृथ्वी का, इस कारण से इसकी क्या, क्या है eleven point two kilometre per second. अब देखते हैं कि क्या है सन है, इसके बारे में हमें जैसे मून है, मून, सन और अर्थ, इनको क्या किया हूं यहाँ पे ड्रॉ कर लिया हूं कि जब भी यहाँ क्या होती है, जिस जो भी साइड आपका सूर्य की तरफ होता है, जैसे पृथ्वी है, पृथ्वी का जो भाग सूर्य की तरफ होगा उधर क्या होगा, ये भाग में दिन होगा, ये भाग में रात होगा। सुबह कब हो रहा होगा, तो सुबह पृथ्वी एंटी क्लॉकवाइज घूमता है, तो यहाँ पे पहले सुबह होगा, फिर दोपहर होगा, फिर क्या होगा, शाम होगा। तो कुछ ये घटना आपका क्या होगा, चांद के साथ भी होगा। चांद में क्या होगा, यहाँ पे सुबह, ये भी एंटी क्लॉकवाइज घूमता है, तो ये सुबह, फिर क्या होगी दोपहर, फिर क्या शाम। तो यहाँ पे क्या है, जैसे इनका टेम्परेचर देखते हैं। हमारा एवरेज तो क्या लेते हैं, 22 डिग्री के अप्रोक्स लेते हैं कि हमारा पृथ्वी का जो एवरेज टेम्परेचर है वो डे नाइट का पूरा ले ले तो कितना 22 डिग्री के अप्रोक्स। अब इसमें देखिए कि मून का क्या है, तो डे के टाइम में कितना है, 214 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर हो जाता है। नून के टाइम में, आफ्टरनून में कितना टेम्परेचर हो रहा है, 214 डिग्री सेल्सियस। और यही टेम्परेचर रात के टाइम में क्या हो जाता है, मिड नाइट में बहुत ठंडा हो जाता है, माइनस two hundred forty three degree Celsius. तो हमें इसके मून के बारे में स्टडी करना है, इसकी जानकारी लेनी है। तो लूनर स्केप को हम कहाँ पे लॉन्च करेंगे और कब लॉन्च करेंगे, तो हम कहाँ पे करेंगे, मॉर्निंग के टाइम में करेंगे। मॉर्निंग के टाइम में इसके सरफेस पे करेंगे, जहाँ पे मून मॉर्निंग हो रहा होगा वहाँ पे। तो वहाँ पे क्या होती है कि कितना टेम्परेचर होगा ऑन एन एवरेज उस समय सनराइज के समय में minus fifty eight degree Celsius temperature होता है। तो माइनस फिफ्टी एट तो ये तो कम है, इस टेम्परेचर पे क्या पॉसिबल है यहाँ पे कोई इंसान जाकर के इसका निरीक्षण करे? तो हाँ, ये टेम्परेचर बियरेबल है। जैसे कि हमारे आर्मीज होते हैं वो क्या करते हैं कि इतने टेम्परे नेगेटिव टेम्परेचर पे भी क्या करते हैं कि वो बहुत सारे रिसर्च सेंटर भी चल रहे हैं और बहुत सारे आर्मीज के कमांडोज वो भी वर्क कर रहे होते हैं। तो ये सब पॉसिबल है इतना टेम्परेचर में। डे के टाइम में क्या होता है, सॉरी इवनिंग के टाइम में कितना टेम्परेचर हो जाता है, 100 डिग्री सेल्सियस। तो 100 डिग्री तो बॉइलिंग टेम्परेचर है, तो इतना ज्यादा टेम्परेचर पे भी पॉसिबल नहीं होता है। तो हम मॉर्निंग के टाइम में ही क्या करते हैं, सुबह के टाइम में निरीक्षण करते हैं, जहाँ पे सुबह हो रहा होगा उस सतह पे उतर करके लूनर स्केप क्या करेगी, चाँद का निरीक्षण करेगी। तो ये सारी चीजें हम उस समय करते हैं। तो क्या सुबह आपका जैसे पृथ्वी था वो सुबह तो क्या होता है, वो एक घंटे के लिए होता है, क्या एक घंटे में निरीक्षण हो जाएगा? नहीं होगा। तो पृथ्वी का कितने घंटे में आपको पूरा दिन और रात होती है, 24 घंटे। लेकिन चाँद की बात करें ना, चाँद की क्या पूरी दिन और रात कितनी होती है, twenty nine and half days में। मतलब यहाँ पे 5 से 6 दिन तक क्या बना रहेगा, दिन बना, मॉर्निंग ही रहेगा। जितना पृथ्वी में 5 से 6 दिन हो जाते हैं उतना में क्या रहेगा, सिर्फ दिन ही रहेगा, क्योंकि twenty nine and half day में क्या हो रहा है, इसका पूरा एक दिन और रात बनता है इसका। तो इतना क्या हो रहा है कि इस कारण से इसकी स्पीड जो है, घूर्णन की गति जो है अपने अक्ष पर, वह बहुत कम है। तो इस कारण से क्या करते हैं हम यहाँ पे 5 से 6 दिन क्या कर सकते हैं, ऑब्जर्व कर सकते हैं और अपना निरीक्षण करके ये वापस आ सकते हैं। तो इसके बाद इसके बाद हम देखते हैं कि ये स्टडी के बारे में हो गया कि हम कैसे उनका जो है कि लूनर स्केप लॉन्च करके साइंटिस्ट कैसे कब और किस टाइम पे ये सब करते हैं, जिससे मून की जानकारियाँ वो कलेक्ट कर पाते हैं। अब देखते हैं कि मून जो है वो क्या है कि उसकी सरफेस कैसी है, प्लेन तो है नहीं। वहाँ पे भी क्या होती है, जैसे मीटियोराइट आकर के गिरी हुई थी हमारे पृथ्वी में, तो इससे पृथ्वी में क्या हो गए थे, गड्ढे बन गए थे, बहुत सारे गड्ढे बन गए थे। तो यहाँ पे भी मीटियोराइट गिरेंगे तो क्या करेंगे, उल्कापात गिरने से क्या होती है, चाँद में भी गड्ढे बन जाते हैं, जिस कारण से चाँद में गड्ढे हमें क्या दिखते हैं, हाँ दिखते, कैसे दिखते हैं, डार्क वाले, जिस पान जहाँ पे क्या होती है सूर्य की लाइट नहीं पहुँच पाती है, वो गड्ढे को क्या होती है, हम हम पृथ्वी से कैसे दिखती है वो डार्क डार्क प्लेसेस जो दिखती है ना, वो आपकी काली काली गड्ढे जो दिखते हैं वो आपका क्या है, वह केटियोर, जो आपका मेटियोराइटिक फॉल के कारण वहाँ पे जो क्रेटर बने हुए हैं वो क्रेटर है। तो वो क्रेटर आपका बहुत सारे, जैसे पृथ्वी में क्रेटर बनते थे वैसे मून में भी क्रेटर बने हैं एस्टेरॉइड के गिरने के कारण, that means उल्कापात होने के कारण। तो ये सारा यहाँ पे इनके बारे में देख लेते हैं। जो moon, moon moon's geological centre is two kilometre away from the geographical centre. तो इस कारण से क्या हुआ कि अब देखते हैं कि ये जो चांद है वो चांद का क्या है कि एक्चुअल में जो सरफेस हो, एक्सिस कैसा होता है, पूरा क्या स्ट्रेट होना चाहिए, ऐसा एक्सिस होना चाहिए, लेकिन ये एक्सिस क्या है, इस तरीके से मुड़ा हुआ है। ये एक्सिस है, ये एक्चुअल में होना चाहिए, लेकिन वो क्या है, ऐसे मुड़ा हुआ है। मुड़ा होने के कारण क्या होगा, इसका ज्योग्राफिकल एक्सिस जो होगा वो ज्योमेट्रिकल एक्सिस के से क्या होगा, मिसमैच होगा। ज्योग्राफिकल एक्सिस किधर होगा, ज्योग्राफिकल एक्सिस तो इधर है, है ना, लेकिन ज्योमेट्रिकल एक्सिस क्या होगा, पूरे ऐसा होना चाहिए। तो ये आपका क्या है कि ज्योमेट्रिकल एक्सिस क्या है, जो आपका ज्योग्राफिकल एक्सिस से अलग है। इस कारण से क्या है कि यहाँ पे देख रहे हैं मून्स की जियोलॉजिकल सेंटर, सेंटर जो है two kilometre away from the geometrical centre. Geometrical centre से क्या है, दो किलोमीटर दूर है, क्योंकि इसका सेंटर कहाँ पे होता है, यहाँ समवेयर इस प्लेस पे, और इसका प्लेस क्या है, इस जगह पे होता है सेंटर इसका। और ऐसे कर दे तो कहाँ पे आ गया, यही जगह जो था ये क्या होता कि अभी देखिए इसका सेंटर यहाँ पे है, बाद में क्या हो जाता है, ऐसे हो जाता है, तो इसकी प्लेस चेंज हो गई, पूरी स्ट्रेट कर दो तो इधर, पहले इधर थी। तो इस तरीके से क्या है कि टू किलोमीटर अवे है ज्योमेट्रिकल सेंटर इसके ज्योग्राफिकल सेंटर से मून के। Because यहाँ पे रीजन बताया हुआ है, because moon's axis is not straight. Moon का जो एक्सिस है वो सीधी नहीं है, क्योंकि उसमें गड्ढे हैं बने पड़े हैं, तो गड्ढे बने होने के कारण वो कैसा है, झुका हुआ सा है। ऐसा झुका हुआ सा होने के कारण क्या होगा, उसका ज्योमेट्रिकल एक्सिस और ज्योग्राफिकल एक्सिस सेम नहीं होगा। रेदर देन टिल्टेड, ये टिल्टेड है, that's why geographical centre of the moon and geometrical centre of the moon is not same. इस कारण से देखते हैं कि ज्योमेट्रिकल सेंटर और ज्योग्राफिकल सेंटर दोनों सेम नहीं है। अब इसका कारण क्या था कि कैसे ये आपका ये, जो इसका ज्योग्राफिकल सेंटर आपका जो बेंट कैसे हो गया, ये टिल्ट कैसे हुआ, ये झुका हुआ कैसे बना, तो इसका रीजन यहाँ पे बताया हुआ है। Due to meteoritic bombardment there are meteoritic holes in moon. क्या होता है, बम्बार्डमेंट होती है मून, मेटियोराइटिक बम्बार्डमेंट, जिसके कारण से इसमें मेटियोराइटिक होल बन गई है चांद में, और जिस कारण से इसका ज्योग्राफिकल एक्सिस जो है वो झुका हुआ है। No earthquake and tectonic, no earthquake and tectonic activity on the moon. Moon में कोई आपका अर्थक्वेक नहीं आता है, जैसे पृथ्वी में आता है ना वैसा नहीं आता है। तो इसका क्या कारण है, काउज देख लेना। तो इसका कारण ये है कि जैसा हमारा पृथ्वी के अंदर में क्या है, मैग्मा है, अंदर मैग्मा है, वही क्या होती है बाहर निकलती है तो ज्वालामुखी आती है, और प्लेट क्या होते हैं मूव होते रहते हैं, ज्वालामुखी के कारण भी अर्थक्वेक आती है। तो ये एक रीजन था पृथ्वी पे। लेकिन यहाँ पे तो क्या है कि जो हमारा चांद है वो तो पूरी तरीके से इसमें आपका कोई क्रस्ट, मेंटल और कोर में इसका पार्ट डिवाइड नहीं है, वो एक ही पार्ट है। तो इस कारण से क्या होगा कि इस कारण से तो मैग्मा तो वहां हो अंदर में है नहीं, जिसके कारण से कहीं वोल्केनो निकले और वहां पे आसपास में कोई भूकंप आए, ये कारण नहीं हो सकती। और दूसरे क्या, दूसरा कारण ये भी नहीं है कि उसका जो सरफेस है चांद का वो आपका प्लेट में डिवाइड नहीं है। जैसे पृथ्वी की सरफेस क्या है, क्रस्ट जो है बहुत सारे प्लेट में डिवाइड है, इसका जो सरफेस है वो प्लेट में नहीं डिवाइड होने के कारण ये आपका क्या होगी, वहां पे प्लेट की मूवमेंट नहीं होगी और प्लेट टकराएंगे नहीं, तो अब तो क्या अर्थक्वेक आएगी, नहीं आएगी। तो अब देखते हैं वाई। तो मून is compact solid, ये क्या है, कॉम्पैक्ट सॉलिड है, मतलब क्या कि एक सिंपल से सॉलिड सब्सटेंस है, ये सॉलिड सब्सटेंस है। While in case of the earth structure consist of crust, mantle और कोर। लेकिन हम पृथ्वी की बात करें तो यहाँ पे क्रस्ट, मेंटल और कोर है, जिस कारण से क्या है यहाँ पे मिसमैच होती है, अनबैलेंस होने के कारण क्या होती है कि यहाँ पे अर्थक्वेक आती है, मतलब shaking of the earth crust होता है, मतलब इसका सतह जो है पृथ्वी का वो शेक करता है, हिलता है, जिससे अर्थक्वेक, उसी को अर्थक्वेक बोला जाता है। Lunar, lunar sea is called maria. देखते हैं कि मेट्योराइटिक जो मेट्योराइट गिरे, उल्कापात गिरे, जिसके कारण से क्या हुए, चांद में गड्ढे बन गए। उन गड्ढों को क्या बोला जाता है, लूनर सी, उनको बोला जाता है लूनर सी, कि वो जो चांद के समुंदर है। तो इन, इन लूनर सी को क्या बोला जाएगा, उनको बोला, स्पेशल नेम इनके लिए दिया है मेरिया। इनको जितने भी सी है ना उनको मेरिया बोला जाता है। जैसे हम अर्थ में सी बोलते हैं कि सी का मतलब समुंदर होता है, तो वहां पे जो आपके सी हैं लूनर सी, उनको बोला जाता है मेरिया। तो ऐसे कितने आपका लूनर सी हैं, फोर्टीन लार्ज सी हैं, जिसमें से लार्जेस्ट सबसे है मेरी एम्ब्रियम, सी ऑफ सी ऑफ सोवर भी इसको मेरी एम्ब्रियम को बोला जाता है। More than three lakh craters बने हैं वहां पे, मतलब तीन लाख से ज्यादा, sorry, thirty thirty thousand crater है वहां पे, more than thirty thousand crater वहां पे चांद में है। तो अब देखते हैं लार्जेस्ट जो है, सबसे बड़ा जो क्रेटर है वो कौन सा है, largest is the Clavius and Grimaldi, Grimaldi. तो ये आपका क्या है कि सबसे बड़ा जो आपका क्रेटर है वो क्लेवियस एंड ग्रिमाल्डी है जो आपका चांद में है। डायामीटर की बात करें तो इनके जो ग्रिमाल्डी और कैल्वियस जो है इन, इनकी डायामीटर 240 किलोमीटर है। तो देखते हैं क्रेटर्स आर डिप्रेशन, क्रेटर क्या होती हैं, गड्ढे होते हैं। Due to the bombardment और bombardment bombardment sunlight can not enter into the crater. Bombardment के कारण ये डिप्रेशन बनी हुई है, गड्ढे बने पड़े हैं जिसमें सनलाइट इंटर नहीं कर पाती है। दस अपियर्स ब्लैक, जिस कारण से ये काले दिखते हैं। Dark shadow on the surface of the moon, इस यही क्या होते हैं, जो डार्क शेडो चांद में है वो ये दिखते हैं। मेन मेन माउंटेन क्या क्या है, जैसे कि वहां पे चांद में माउंटेन भी है, तो जैसे पृथ्वी में माउंटेन है वैसे आपका माउंटेन वहां पे भी है। तो ये माउंटेन बने कैसे होंगे, जैसे आपका क्या किया कि उल्कापात गिरे, जहां पे गिरेंगे वहां पे तो गड्ढा हो जाएगा, लेकिन वहां का मटेरियल क्या हो जाएगा, उसके साइड में जाकर के जमा हो जाएगा। साइड में जमा होने के कारण वहां पे ऊंचा माउंटेन टाइप का बन जाएगा। एक जगह सामने ही गड्ढा, उसके चारों उसके बगल में ही क्या होगा, ऊंचा सा दिखेगा, तो वो माउंटेन होते हैं। तो वो ऐसे माउंटेन क्या क्या है, तो वो एल्प्स है, एपी, एपिनाइन है, कार्पेथियन है। देखिए तो ये सारे के सारे यूरोप के माउंटेन के नेम जैसे हैं लग रहे हैं। तो हाँ, ये क्या है, यूरोपियन लोगों ने ही सबसे पहले जो मून है उसकी स्टडी किया और उन्होंने क्या किया कि उसी बेसिस पे जो यूरोपियन नेम थे माउंटेन्स के, वो उन्होंने वहां पे मून के माउंटेन्स के भी वही नेम अप्लाई किया। Due to the meteoritic fall material deposited around the crater which is called mountain. जो मेटियोराइटिक फॉल होता है जिसके कारण से मेटियोर आपका जो मटेरियल होता है वो मेटियो क्रेटर के चारों तरफ जमा हो जाते हैं, जिसे ही बोला जाता है माउंटेन। तो हम माउंटेन के पीक कहाँ से मेजर करेंगे, उसकी हाइट जो है वो मेजर कहाँ से की जाती है माउंटेन की। तो जो आपका जैसे हम क्या करते हैं कि पृथ्वी पे सतह पे कहाँ से माउंटेन की हाइट लेते हैं, तो सी लेवल से लेते हैं। समुद्र की सतह जो आपका सतह सॉरी समुद्र का जो वाटर का लेवल है वहां से लेते हैं। सी लेवल से आपका क्या करते हैं, माउंटेन की हाइट लेते हैं। लेकिन यहाँ पे तो पानी है नहीं, तो वो क्या करेंगे, कहाँ से लेंगे, तो इस कारण से लेते हैं। वहां पे सी लेवल ना होने के कारण जो आपका क्रेटर का सबसे नीचे वाला गड्ढा वाला भाग से वहां से लेकर के माउंटेन जो उसके साइड में ही जो आपका क्रेटर से निकले हुए जो क्रेटर हुआ उसके जो आपके साइड में जो मटेरियल जमा हुए वो वहां से गड्ढे से लेकर के उसकी ऊंचाई तक को मेजर करेंगे, वही आपका क्या होगा, उसका माउंटेन का हाइट होगा। तो high peak more than 8000 metre, जो आपका सबसे ऊंचा माउंटेन है उनकी बात करें तो वो कितना मोर देन 8000 मीटर तक वहां पे मेजर की गई है। तो ये क्या है, Alpine valley is the deepest gorge, और वहां पे जो गोर्ज है वो दर्रे भी क्या है, वहां पे जो है एक ऊंचा होगा तो सामने क्या है कि गड्ढा वाला प्लेस भी होगा, तो वो सबसे गड्ढे वाले प्लेस को क्या बोला, deepest gorge is Alpine valley. Alpine valley ये भी यूरोपियन नेम है।
अब देखते हैं हाइट ऑफ द माउंटेन, यहाँ पे बताया हुआ है कि हाइट कहाँ से मेजर करेंगे, जो माउंटेन है उनकी हाइट कैसे मेजर करते हैं। Height of the mountain peak measure from the deepest gorge, जो हमारा हाइट जो होता है माउंटेन का उसको कहाँ से मेजर करते हैं, सबसे डीपेस्ट गोर्ज से मेजर करेंगे। इन द मून, मून में moon does not have sea, moon में कोई अपना सी नहीं होता है जिसे सी लेवल हम मेजर कर सकते हैं, क्योंकि वहां पे पानी ही नहीं है, सिर्फ गड्ढे हैं, गड्ढे को ही बोला जाता है लूनर सी, और उसी को क्या बोला जा रहा था, मैरिया भी बोला जा रहा था। तो बस यही था मून के बारे में। आगे के कुछ क्लासेस में मून की और भी डिटेल्स लेंगे कि उनका आपका लूनर मंथ कितने दिनों का होता है, लूनर मंथ कैसे होती है, पूर्णिमा का दिन जो हम बोलते हैं या फिर नए चांद का दिन जो बोलते हैं, वो सारी चीजें के बारे में देखेंगे कि और लूनर इक्लिप्स, सोलर इक्लिप्स सब देखेंगे कि चांद ग्रहण, सूर्य ग्रहण कैसे होता है, इन सारी चीजों के बारे में आने वाले क्लासेस में हम देखेंगे। तो आज के क्लासेस में बस इतना ही। आगे आने वाले क्लासेस में हमारे साथ बने रहने के लिए kindly share this video and also subscribe to this video.